अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम bridge course का आठवीं जमात का सैंतीसवें दिन का निसाब पढ़ने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है फीसागोरस का मसला। आइए समझ ले। दी हुई शक्ल में असलम के घर से स्कूल जाने का रास्ता बताया हुआ है। इसे अपने घर से नज़दीकी रास्ते से स्कूल जाना है, तब वो कौन सा रास्ता इख्तियार करेगा, ज़रा गौर करें। तो जो नुक्ता ए है वहाँ पर उसका असलम का घर है, सी जो है तो उसका स्कूल है। तो उसको जाने के लिए दो रास्ते हैं, एक ए से सी तक जाने वाला रास्ता है और एक जो है तो ए से बी और बी से सी, इस तरह से जो रास्ता है ये दूसरा रास्ता है। ए सी वाला रास्ता या ए बी सी वाला रास्ता जो कायमा जाविया बनाता है, तो ए सी जो है तो ये सीधा रास्ता है और वो नज़दीक वाला रास्ता है, तो वो वही रास्ता इस्तेमाल करेगा। तो यहाँ पर ए बी सी जो है तो एक मुसल्लस है और ए सी जो है उस मुसल्लस का वित्र है और जाविया बी जो है वो नव्वद दर्जा है और नव्वद के मुकाबिल का जो ज़िला होता है वो मुसल्लस का वित्र कहलाता है। कायमा जाविया, कायमा जाविया यानी नव्वद दर्जे वाला जाविया और उस जाविये के मुकाबिल का जो ज़िला होता है उसको वित्र कहते हैं। तो यहाँ पर शक्ल में ए सी जो है तो वो मुसल्लस ए बी सी का वित्र है। अब आगे बढ़ते हैं। मसला कायमतुज़ मुसल्लस में वित्र का मुरब्बा बाकी दोनों अज़ला की लंबाइयों के मुरब्बों के मजमुए के बराबर होता है। तो कायमतुज़ मुसल्लस यानी ऐसा मुसल्लस जिसमें एक जाविया नव्वद दर्जे का हो, ठीक है, और उसी नव्वद दर्जे के मुकाबिल का जो ज़िला होता है उसको वित्र कहते हैं। तो फीसागोरस का मसला क्या है कि मुरब मुसल्लस का जो वित्र है उसका मुरब्बा, तो यहाँ पर दूसरी शक्ल के अंदर बताया गया है कि वित्र की पैमाइश जो है वो ए है और ए का मुरब्बा यानी ए की दूसरी, वो बराबर होगा किसके, बाकी जो बचे हुए दो ज़िले हैं उनकी लंबाइयों के मुरब्बे के मजमुए के बराबर। तो बाकी जो दो ज़िले हैं यहाँ पर शक्ल में एक की पैमाइश बी लिखी हुई है और एक की सी लिखी हुई है, तो इनके मुरब्बे यानी बी की दूसरी और सी की दूसरी, अब उनके मुरब्बों का मजमुआ यानी उनकी जमा, मतलब किसकी जमा, बी की दूसरी जमा सी की दूसरी। तो इस तरह से फीसागोरस के मसले को हम लिख सकते हैं ए की दूसरी बराबर बी की दूसरी जमा सी की दूसरी, ठीक है।
यहाँ पर दो पॉइंट है, उनको आपको जहन नशीन करना है। पहला है क़ायमतुज़ के मुकाबिल के ज़िले को वित्र कहते हैं। क़ायमा ज़ाविया यानी नव्वद दर्जे वाला ज़ाविया, उसके सामने वाला जो ज़िला होता है उसको वित्र कहा जाता है और वित्र मुसल्लस का सबसे बड़ा ज़िला होता है। क़ायमतुज़ मुसल्लस में वित्र की लंबाइयों का मुरब्बा बाकी दो अज़ला की लंबाइयों के मुरब्बों के मजमुए के बराबर होता है। यही हमने ऊपर पढ़ा, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको याद रखना है। उसी के ऊपर सवाल है, सवाल नंबर एक, मुकाबिल की शक्ल में क़ायमतुज़ मुसल्लस ए बी सी है, इसका सबसे बड़ा ज़िला कौन सा है बताइए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ढूंढना होगा कि वित्र कौन है, नव्वद दर्जे वाला जाविया कौन है। तो यहाँ पर जाविया सी जो है तो वो नव्वद दर्जे वाला जाविया है, उसके सामने वाला ज़िला ए बी या फिर बी ए ये वित्र है, तो वित्र जो है तो उसका सबसे बड़ा ज़िला कहलाएगा। फिर सवाल नंबर दो है, एक क़ायमतुज़ मुसल्लस में मुसल्लस एल एम एन में एम एन बराबर बीस सम जाविया एन बराबर नव्वद दर्जा, एल एन बराबर पंद्रह दर्जा हो तो वित्र एल एम की लंबाई मालूम कीजिए। तो इसको हल करने के लिए हम क्या करेंगे, क़ायमतुज़ मुसल्लस में फ़ीसागोरस के मसले की रू से वित्र की दूसरी, वित्र कौन है, एल एम, एल एम की दूसरी बराबर एल एन की दूसरी जमा एम एन की दूसरी, ठीक है। तो एल एम की दूसरी बराबर, अब इसमें कीमतें रख देंगे, एम एन की कीमत कितनी है बीस, बीस की दूसरी जमा एल एन की कितनी है पंद्रह, पंद्रह की दूसरी, ठीक है। बीस की दूसरी कितना होगा चार सौ जमा पंद्रह की दूसरी दो सौ पच्चीस। अब चार सौ जमा दो सौ पच्चीस कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस। तो एल एम की दूसरी बराबर छः सौ पच्चीस। अब छः सौ पच्चीस और एल एम की दूसरी, इनका क्या करेंगे, जज़रुल मुरब्बा करेंगे, तो क्या रह जाएगा एल एम रह जाएगा। एल एम बराबर छः सौ पच्चीस का जज़रुल मुरब्बा पच्चीस, तो एल एम बराबर क्या हो जाएगा पच्चीस हो जाएगा। तो इस तरह वित्र की लंबाई पच्चीस सम होगी। वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।